nagpur शहर के लॉ कॉलेज चौक में एक अनियंत्रित होकर कार पलट गई। दरअसल घटना दोपहिया वाहन को बचाने के चक्कर में हुई है, ऐसी जानकारी है। आपको बता दें कि करीब रात 12 बजे के दरमियान लॉ कॉलेज चौक पर सिविल लाइन से लक्ष्मी भवन चौक की ओर तेज गति से जा रही कार के चालक का वाहन से नियंत्रण छूट गया और कार चालक ने यू टर्न ले रहे दो पहिया वाहन चालक को बचाने के चक्कर में पलट गई। वहां उपस्थित नागरिकों ने कार को सीधा किया। फिलहाल इस घटना से किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है।
nagpur शहर में एक दिल दहला देने वाली घटना से परिसर में खलबली मच गई थी। दरअसल शहर के लॉ कॉलेज चौक में एक कार पूरी तरीके से अनियंत्रित होकर पलट गई। हालांकि इस घटना में कोई हताहत नहीं हुआ है, लेकिन घटना की जानकारी मिलने पर सीताबर्डी पुलिस मौके पर पहुंची। दरअसल मंगलवार की रात करीब साढ़े बारह बजे के दरमियान लॉ कॉलेज चौक पर सिविल लाइन से लक्ष्मी भवन चौक की ओर तेज गति से जा रही कार के चालक का वाहन पर से नियंत्रण छूट गया। कार चालक यू टर्न ले रहे दुपहिया वाहन चालक को बचाने के चक्कर में पलट गया। इस कार में दो से तीन लोग सवार बताए जा रहे हैं। घटना के बाद वहां एकत्रित हुए लोगों ने कार को सीधा किया और इस घटना की जानकारी पुलिस नियंत्रण कक्ष को दी। INBCN NEWS के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।